सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को सबसे पहले वीडियो अपडेट पाने के लिए। देखिए दोस्तों, Rajasthan Police का जो रिजल्ट है वो घोषित हो गया है और अब स्टूडेंट के सामने ये समस्या है कि उनके ज़िले की जो कट ऑफ है वो कितनी रहने वाली है, यानी कि उन्होंने जिस भी ज़िले से एग्ज़ाम दी है उसकी उसकी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो कितनी रहेगी। तो देखिए अपन इस वीडियो में बात करेंगे, जैसे आपने मान लीजिए कि आपने बांसवाड़ा ज़िले से आपने अगर एग्ज़ाम दी है तो बांसवाड़ा ज़िले की एससी की कितनी रहेगी, एसटी की कितनी रहेगी, ओबीसी की अलग से कितनी रहेगी और जनरल की कितनी रहेगी, यानी कि प्रत्येक ज़िले की अलग अलग Category wise कितनी कितनी कट ऑफ रहेगी, कंप्लीट बात करेंगे अपन इस वीडियो में। तो देखिए पहले अपन बात करते हैं कि आपकी जो Rajasthan Police की जो कांस्टेबल की जो एग्जाम हुई थी उसमें आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो आपको कितने लाने हैं उसके बारे में अपन बात करते हैं। तो देखिए जो भी कैंडिडेट अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर उसके पैंतालीस परसेंट से कम मार्क्स बने हैं तो वो पास होंगे, ये भी उम्मीद वो छोड़ दो, यानी कि पैंतालीस परसेंट कम से कम चाहिए। S C, S T, O B C और फीमेल कैंडिडेट हैं उनको चालीस परसेंट जो मिनिमम क्राइटेरिया है वो रखा गया था। एस सी, एस टी जो टी एस पी एरिया से बिलोंग करते हैं उनको थर्टी फाइव परसेंट यानी कि पैंतीस परसेंट है वो मिनिमम क्राइटेरिया उनका रखा गया था। और सहरिया जाति से जो भी बिलोंग करते हैं उनको तीस परसेंट है वो मिनिमम पासिंग मार्क्स है वो लाने ज़रूरी है। यानी कि ये मत, इनका इसका मतलब ये नहीं है कि अगर जनरल कैटेगरी से जिस भी कैंडिडेट ने पैंतालीस परसेंट नंबर वो लेके आ गया है तो उसको कांस्टेबल परीक्षा में पास कर दिया है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि इसका मतलब ये है कि मतलब जिसके जनरल कैटेगरी के अगर पैंतालीस परसेंट से कम बन रहे हैं तो वो पास होगा, ये उम्मीद भी आप छोड़ दो। इसलिए ये एक मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखे गए हैं, बल्कि जो पास किए गए हैं वो मतलब जितने पोस्ट हैं उनसे पाँच गुना पास किए गए हैं। तो जैसे तेरह हज़ार के समथिंग पोस्ट थी तो तेरह पंजे पैंसठ, तो पैंसठ हज़ार के समथिंग कैंडिडेट हैं वो पास किए गए हैं। तो जितनी पोस्ट हैं उनके पाँच गुना पास किए हैं गए। तो देखिए अपन बात करते हैं Rajasthan Police कांस्टेबल दो हज़ार अठारह की जो कट ऑफ है वो कितनी रही है, कितनी रहने की संभावना है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ, उसकी अपन बात करते हैं जिले वाइज प्रत्येक कैटेगरी की। ओके, तो देखिए अपन वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए Rajasthan police district wise cut off marks 2018 इसकी अपन कंप्लीट बात करते हैं। Rajasthan police has not upload any Rajasthan police cut off marks list merit list of the constable yet. अभी तक Rajasthan Police ने किसी भी जिले की जो कट ऑफ लिस्ट है, जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो डिक्लेयर नहीं की है। The department will soon activate the link of Rajasthan police constable merit list 2018 will be official website. इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर Rajasthan Police है वो जल्दी ही इसकी मेरिट लिस्ट है वो डिक्लेयर कर देगा। You have to keep patience, आपको धैर्य बनाए रखना जरूरी है। इन नेक्स्ट लाइन, आगे की लाइन में अपन देखेंगे कि जो आपकी एक्सपेक्टेड जो मेरिट लिस्ट है, यानी कि ऑल राजस्थान ऑफ जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है उनकी सभी की जो मेरिट लिस्ट है वो क्या रहने वाली है उसकी अपन बात करते हैं। तो देखिए अपन बात करेंगे जो मेरिट लिस्ट है वो क्या क्या रहने वाली है। अपन ये जैसे आपका जो एग्जाम का जो पेपर हुआ है उसमें तो जो जो कैंडिडेट पास हुए हैं उनको पता है कि उनको कितने नंबर उनके बने हैं और किस तरीके से वो पास हुए हैं। अपन बात करेंगे आपकी जो मेरिट लिस्ट है यानी कि फाइनल आपकी जो सिलेक्शन लिस्ट है वो कितनी रहने की संभावना है उसके बारे में अपन बात करेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि expected merit list of all district of Rajasthan, यानी कि फिजिकल होने के बाद में आपकी जो ओवरऑल जो मेरिट बनेगी उसमें कितनी परसेंटेज रहने की संभावना है उसके बारे में अपन बात करते हैं। तो देखिए एक तरफ मैंने यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट ले रखा है, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आपने एग्जाम दी है, जैसे आप जयपुर से रहने वाले हैं लेकिन अगर आपने एग्जाम दी है नागौर से तो आप नागौर की इसमें देखना। उसी तरीके से एक तरफ मैंने आपको जनरल कैटेगरी की जो एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ मार्क्स हैं फाइनल मेरिट लिस्ट उसके अपन बात करेंगे। दूसरी लाइन में अपन बात करेंगे ओबीसी की जो final cut off merit list है उसके अपन बात करेंगे। और तीसरी लाइन में अपन बात करेंगे जो एससी कैटेगरी है उसकी फाइनल कट ऑफ है। और चौथी लाइन में अपन जो एसटी कैटेगरी है उसकी जो फाइनल कट ऑफ है उसकी अपन बात करेंगे। तो ये देखिए ये आप कैटेगरी है, ये आप ध्यान में रखना कौन कौन सी है। आगे देखिए अपन बात करते हैं राजस्थान पुलिस बारह जिले की, बारह जिले की जो District wise जो कट ऑफ है वो जनरल कैटेगरी की छियासठ से उनहत्तर परसेंट रहने की संभावना है। छियासठ से उनहत्तर परसेंट बारह जिले की रह सकती है। ओबीसी की है वो बासठ से चौंसठ परसेंट रहने की संभावना है। एससी की है वो बावन से सत्तावन परसेंट रहने की संभावना है। और एसटी कैटेगरी की सैंतालीस से उनसठ परसेंट है वो रहने की संभावना है। देखिए बिल्कुल यही कट ऑफ रहने वाली है, इससे एक भी नंबर ऊपर ज़्यादा नहीं रहने वाला है। आप यकीन मानिए कि जनरल कैटेगरी की बारह जिले की जो कट ऑफ है वो सिक्सटी सिक्स से सिक्सटी नाइन परसेंट है वो रहने की संभावना है। पिछले सालों में जो भी कट ऑफ रही है उन सभी को आधार मानते हुए ये कट ऑफ है वो तैयार की गई है, इसलिए इस कट ऑफ के आर पार ही ये कट ऑफ है वो बिल्कुल रहने वाली है। फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी इससे कम या ज़्यादा नहीं होगी। देखिए बाड़मेर है उसकी कट ऑफ की अगर बात करें कांस्टेबल बाड़मेर के लिए तो वो है जनरल कैटेगरी के लिए पैंसठ से उनहत्तर परसेंट रहने की संभावना है। ओबीसी कैटेगरी के लिए इकसठ से पैंसठ परसेंट रहने की संभावना है। एससी कैटेगरी के लिए चौवन से अट्ठावन परसेंट और एसटी कैटेगरी के लिए सैंतालीस से बावन परसेंट है वो रहने की पूरी पूरी संभावना है कांस्टेबल के लिए बाड़मेर से। तो ये बाड़मेर की कट ऑफ थी। आगे देखिए अपन बात करते हैं भरतपुर जिला है उसकी जो कट ऑफ मार्क्स हैं वो कितने रह सकते हैं। तो जनरल कैटेगरी के लिए चौंसठ से बहत्तर है, ओबीसी के लिए साठ से सड़सठ है, एससी कैटेगरी के लिए अट्ठावन से अड़सठ है और एसटी कैटेगरी के लिए पचपन से साठ परसेंट है वो रहने की पूरी पूरी संभावना है मेरिट लिस्ट। आगे जो भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है उसकी आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी के लिए तिरसठ से सत्तर है, ओबीसी के लिए छप्पन से इकसठ है, एससी कैटेगरी के लिए पचास से तिरपन है और एसटी कैटेगरी के लिए पैंतालीस से अड़तालीस परसेंट रहने की संभावना है। तो फाइनल मेरिट लिस्ट होगी आपकी वो भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट की। आगे देखिए जो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट है उसकी भी आप देख सकते हैं अड़सठ से तिहत्तर परसेंट है वो जनरल कैटेगरी की। आगे ओबीसी कैटेगरी की आप देख सकते हैं, एससी कैटेगरी की और एसटी कैटेगरी। उसी तरीके से बूंदी डिस्ट्रिक्ट है उसकी भी आप देख सकते हैं, बूंदी डिस्ट्रिक्ट की जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो सत्तर से स्वतंत्र रहने की संभावना है और जो ओबीसी कैटेगरी है उसकी बासठ से अड़सठ और एससी एसटी कैटेगरी की आप देख सकते हैं। चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट की भी आप जनरल की, ओबीसी की, एससी और एसटी कैटेगरी की आप कट ऑफ है वो देख सकते हैं। फाइनल जो मेरिट लिस्ट है वो यही रहने वाली है। चूरू डिस्ट्रिक्ट की सत्तर से छिहत्तर परसेंट है वो फाइनल मेरिट लिस्ट रहेगी और ओबीसी कैटेगरी की तिरसठ से अड़सठ, एससी कैटेगरी की बावन से सत्तावन और एसटी कैटेगरी की पचास से चौवन परसेंट है वो फाइनल मेरिट लिस्ट रहने की संभावना है चूरू डिस्ट्रिक्ट की। ओके, देखिए अपन नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं।
देखिए दौसा जो डिस्ट्रिक्ट है, दौसा डिस्ट्रिक्ट की जो कांस्टेबल के लिए जो फाइनल मेरिट लिस्ट रहने की संभावना है वो जनरल कैटेगरी के लिए अड़सठ से बहत्तर परसेंट रहने की संभावना है। बाद में देखिए ओबीसी के लिए सत्तर से छिहत्तर परसेंट रहने की संभावना है, एससी के लिए साठ से छियासठ परसेंट और एसटी के लिए पचास से चौवन परसेंट है वो रहने की संभावना है। मेरिट लिस्ट है जो दौसा डिस्ट्रिक्ट के लिए है। बाद में देखिए धौलपुर डिस्ट्रिक्ट है, उसके लिए जनरल कैटेगरी के लिए इस तरीके से रह सकती है, ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए। एसटी की जो कट ऑफ है वो इसमें पचपन परसेंट रहने की संभावना है। फाइनल मेरिट लिस्ट पचपन परसेंट से ऊपर नहीं जाएगी इसमें धौलपुर डिस्ट्रिक्ट में एसटी कैटेगरी के लिए। तो ये देखिए, ये आगे देख सकते हैं आप, इसमें जो डूंगरपुर टीएसपी की जो कट ऑफ मार्क्स हैं वो जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए, एससी के लिए और एसटी के लिए आप देख सकते हैं। आगे अब आप देखिए राजस्थान पुलिस कांस्टेबल जो हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट है उसकी फाइनल जो मेरिट लिस्ट है वो अड़सठ से तिहत्तर परसेंट रहने की संभावना है। ओबीसी के लिए छियासठ से सत्तर, एससी के लिए पचपन से साठ और एसटी कैटेगरी के लिए तिरालीस से पचास परसेंट है वो रहने की संभावना है। आगे देखिए आप जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट है, जिस भी कैंडिडेट ने जैसलमेर से फॉर्म भरा था, जैसलमेर से एग्जाम थी, उसकी जो जनरल की कैटेगरी की जो कट ऑफ है, फाइनल मेरिट लिस्ट है वो अड़सठ से चौहत्तर परसेंट रहने की संभावना है। ओबीसी की आप देख सकते हैं, एससी की और एसटी की अलग अलग। आगे देखिए जालौर डिस्ट्रिक्ट है, उसकी जो जनरल कैटेगरी के लिए अड़सठ से चौहत्तर परसेंट रहने की संभावना है। आगे देखिए ओबीसी की, एससी की और एसटी कैटेगरी की आप जो कट ऑफ है वो देख सकते हैं। देखिए ये है एससी कैटेगरी की और ये है एसटी कैटेगरी की, इसलिए आप इन दोनों को ध्यान में रखना, इसमें आप कंफ्यूज मत होना। आगे देखिए इसमें लिखा गया है कि जो झालावाड़ डिस्ट्रिक्ट है उसकी जनरल की कट ऑफ है वो छियासठ से चौहत्तर, ओबीसी की जो कट ऑफ है वो साठ से छियासठ और इसमें देखिए एससी की कट ऑफ है वो पचास से पचपन और एसटी की कट ऑफ है वो पैंतालीस से पचास परसेंट है वो रहने की संभावना है, जो फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी रहने वाली है। देखिए झुंझुनू जो डिस्ट्रिक्ट है उसकी कट ऑफ है वो भी आप देख सकते हैं पचहत्तर से अस्सी परसेंट रहने की संभावना है। झुंझुनू की कट ऑफ है वो ज़्यादा जाती है हर बार, आप सभी को पता है, तो उसकी जो कट ऑफ है वो जनरल कैटेगरी के लिए पचहत्तर से अस्सी परसेंट जाएगी। ओबीसी की है वो अड़सठ से चौहत्तर परसेंट है और बावन से छप्पन परसेंट है वो एससी कैटेगरी के लिए और एसटी कैटेगरी पचास से चौवन परसेंट रहने की संभावना है। करौली की जो अलग अलग कट ऑफ है वो भी आप अलग अलग देख सकते हैं। कोटा सिटी है उसकी जो भी कांस्टेबल की जो कट ऑफ है वो आप जनरल की, ओबीसी की, एससी की और एसटी की देख सकते हैं। आगे नागौर डिस्ट्रिक्ट है तो नागौर की भी आप जनरल की, ओबीसी की, एससी और एसटी की अलग अलग देख सकते हैं। बाद में पाली की है तो पाली की भी आप इस तरीके से देख सकते हैं। प्रतापगढ़ की दे रखा है और आगे राजसमंद डिस्ट्रिक्ट की दे रखा है। तो इनकी सभी की आप जनरल की और ओबीसी की, एससी की और एसटी कैटेगरी की अलग अलग जो कट ऑफ रहने वाली है वो किस तरीके से फाइनल मेरिट लिस्ट रहने वाली है वो आप इसमें देख सकते हैं। देखिए आगे अपन नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं। आगे देखिए सवाईमाधोपुर जो डिस्ट्रिक्ट है उसकी जनरल की जो कट ऑफ है वो सत्तर से छिहत्तर रह सकती है। ओबीसी की इस तरीके से आप देख सकते हैं एससी कैटेगरी की और एसटी कैटेगरी की। जो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल जो सीकर की कट ऑफ है वो जनरल कैटेगरी के लिए बावन से अठहत्तर रह सकती है, ओबीसी के लिए अड़सठ से तिहत्तर और जो इसमें एससी कैटेगरी है बासठ से पैंसठ परसेंट और एसटी कैटेगरी की इसमें सत्तावन से बासठ परसेंट है वो फाइनल मेरिट लिस्ट रहने की संभावना है। सिरोही की आप देख सकते हैं जनरल की काफ़ी ऊपर जाने की संभावना है जो कि हर साल जाती है, आपको पता है। बाद में ओबीसी की आप देख सकते हैं एससी की और एसटी कैटेगरी की किस तरीके से आप है इसमें रहने वाली है। सिरोही की जो टीएसपी क्षेत्र की जो कट ऑफ है वो भी आप जनरल की, ओबीसी की, एससी और एसटी की अलग अलग देख सकते हैं। जो श्री गंगानगर है उसकी कट ऑफ भी जनरल की, ओबीसी, एससी, एसटी की आप इस तरीके से देख सकते हैं। टोंक जिले की भी जो कट ऑफ है वो इस तरीके से रहने की संभावना है। फाइनल जो मेरिट लिस्ट रहेगी नॉन इसमें जो एन टी पी एस सी क्षेत्र है उदयपुर में कांस्टेबल के लिए उसकी कट ऑफ है वो इस तरीके से रह सकती है, जनरल ओबीसी एससी और एसटी कैटेगरी के लिए। बाद में कांस्टेबल उदयपुर के लिए जो टीएसपी की कट ऑफ है वो भी आप अलग अलग देख सकते हैं। बाद में जयपुर कमिश्नरेट की जो ऑफिस है उसमें जो कट ऑफ रहने वाली संभावना है फाइनल मेरिट लिस्ट वो इतनी रहने की संभावना है, आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। बाद में जोधपुर जो कमिश्नर ऑफिस है उसकी भी आप देख सकते हैं। आगे जयपुर ग्रामीण है उसकी कट ऑफ है वो भी आप देख सकते हैं, जनरल की बावन से अठहत्तर परसेंट रहने की संभावना है और ओबीसी कैटेगरी की छियासठ से बहत्तर परसेंट जो मेरिट लिस्ट है वो रहने की संभावना है। एससी एसटी कैटेगरी की आप इसमें देख सकते हैं। जोधपुर कांस्टेबल ग्रामीण की है वो भी आप इसमें देख सकते हैं, अलग अलग कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है। और आगे इसमें दे रखा है जो कांस्टेबल कोटा ग्रामीण है वो उसकी कट ऑफ है वो भी जनरल कैटेगरी की छियासठ से बहत्तर परसेंट रहने की संभावना है, ओबीसी कैटेगरी की अट्ठावन से पैंसठ परसेंट है और एससी एसटी कैटेगरी की आप कट ऑफ है वो देख सकते हैं। देखिए अपन नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं। आगे देखिए राजस्थान पुलिस कांस्टेबल जो एमबीसी जो खेरवाड़ा है उसकी जो कट ऑफ है वो आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी की किस तरीके से है, ओबीसी की, एससी और एसटी कैटेगरी की अलग अलग जो कट ऑफ है वो किस तरीके से रह सकती है उसकी मेरिट लिस्ट है वो आप देख सकते हैं। आगे भी आप देख सकते हैं जो जोधपुर है, कोटा है, बीएन है, फर्स्ट सेकंड जो बीकानेर है उसकी जो अलग अलग कट ऑफ है वो जो पिछले साल जो फाइनल मेरिट लिस्ट रही थी उसी के आधार पर ये जो मेरिट लिस्ट है वो तैयार की गई है। तो अलग अलग देख सकते हैं आप जो दिल्ली की जो ट्वेल्थ बी एन बटालियन है, ट्वेल्थ बटालियन बी एन दिल्ली की है वो आप जनरल कैटेगरी की कट ऑफ है वो देख सकते हैं, उसमें ओबीसी कैटेगरी की है, एससी और एसटी के अलग अलग इस तरीके से। अजमेर डिस्ट्रिक्ट की जो कट ऑफ है वो अलग अलग इस तरीके से है, आप इसमें एक एक देख सकते हैं। और देखिए आगे अलवर डिस्ट्रिक्ट की जो कट ऑफ है वो भी आप देख सकते हैं। आगे इसमें जो बांसवाड़ा जो टीएसपी क्षेत्र है उसकी जो कट ऑफ है वो जनरल के लिए छियासठ से पचहत्तर परसेंट है, ओबीसी के लिए बासठ से छियासठ परसेंट है, एससी के लिए इसमें फाइनल जो मेरिट लिस्ट है वो छप्पन से तिरसठ परसेंट है और एसटी के लिए बयालीस से पैंतालीस परसेंट है वो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो रहने वाली है। तो देखिए इस तरीके से ये सभी डिस्ट्रिक्ट की मैंने आपको अलग अलग बता दी है। आपका जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आपने एग्जाम दी है आप वीडियो को पॉज करके और बाद में अपने जो लिस्ट है वो आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसमें आप देख सकते हैं। इसलिए इससे बाहर जो कट ऑफ है वो बिल्कुल भी नहीं जाने वाली है, बिल्कुल यही फाइनल मेरिट लिस्ट है वो रहने की संभावना है। जिस भी स्टूडेंट को जो भी पास हुआ है उसको हार्दिक शुभकामनाएं और उम्मीद करते हैं वो फिजिकल में भी पास हो और फाइनल मेरिट लिस्ट है वो भी ये जो क्राइटेरिया रखा गया है इसी के अंदर वो अगर उनका सिलेक्शन होता है तो उनको बहुत बहुत बधाइयाँ। देखिए आगे अपन बात करते हैं कि जब इसकी फाइनल जो मेरिट लिस्ट डिक्लेयर होगी तो वो आपको किस तरीके से चेक कर सकते हो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, उस पर अपन बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है how to check Rajasthan police constable cut off marks 2018। आपकी तो फाइनल मेरिट लिस्ट जब आपकी डिक्लेयर होगी तो आप किस तरीके से चेक कर सकते हो। वैसे तो मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा जब इसकी फाइनल मेरिट लिस्ट डिक्लेयर होगी, लेकिन फिर भी आप खुद से भी अगर चेक करना चाहो तो मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आपको चेक करनी है। तो देखिए इसमें लिखा गया है कि फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको क्या करना है, राजस्थान पुलिस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आपको जाना है, यानी कि जो police dot Rajasthan dot G O V dot in है उस वेबसाइट पर आपको लॉगिन करना है। उस वेबसाइट पर लॉगिन करने के बाद में आपको एक वहाँ पर नाम चलता हुआ दिखेगा, राजस्थान पुलिस, ये कट ऑफ मार्क्स है ये 2018, ये आपको इस तरीके से वहाँ पर चलता हुआ मिलेगा। उस पर आपको ओके करना है, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको अलग अलग District wise जो कट ऑफ है वो आपके सामने शो हो जाएगी। Rajasthan police cut off marks 2018 आपके सामने इस तरीके से शो हो जाएगा। तो वहाँ पर आप अलग अलग Category wise है वो जनरल की, ओबीसी।
की, एस सी, एस टी की कट ऑफ है वो कौन कौन सी रही है। जिस तरीके से अपन ने अभी बात की है उसी तरीके से आपको वहाँ पर शो हो जाएगा। तो वहाँ पर आप अलग अलग जो Cut Off Marks हैं वो देख सकते हैं और उस, उस Cut Off Marks की आप हार्ड कॉपी भी ले सकते हैं आगे के यूज के लिए। तो इस तरीके से आप जो Rajasthan Police की जो फाइनल Cut Off Marks है वो डिक्लेयर होगी तो वहाँ से आप इस Cut Off Marks को है वो मेरिट लिस्ट को आप खुद से भी चेक कर सकते हैं। तो देखिए हर एक नोटिस के बारे में आपको सूचना प्रोवाइड करवाते रहते हैं, इसलिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके।